नमस्ते मित्रों, कैसे हैं? मुझे पूरी उम्मीद है आप आरोग्यता की ओर बढ़ रहे होंगे। आप सबों का सहृदय स्वागत करता हूं मैं Narendra Kumar, Wellness कंसल्टेंट। आप सब जानते होंगे कि परमात्मा का जब हम नाम लेते हैं तो हमारे मन के अंदर जो भी विकार होते हैं, यानी कि काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, राग, द्वेष, ये सब विकारों से हमारी मुक्ति हो जाती है अगर परमात्मा का हम ध्यान करते हैं, जब कभी भी, चाहे काम करते भी। आज हम बात करेंगे कि अपने शरीर से विकार को किस प्रकार निकाला जाए। हाँ मित्रों, आज हम बात करने जा रहे हैं शरीर का वह महत्वपूर्ण अंग यानी कि गुर्दा, kidney. जैसा हम सब जानते हैं यह सारे विकार पदार्थों को निकालता है। तो यह बड़ा ही महत्वपूर्ण वीडियो होने जा रहा। इस वीडियो के तहत हम मुख्यतः कवर करने जा रहे हैं इसके kidney के प्रमुख कार्य क्या हैं और प्रॉब्लम क्या होते हैं kidney के, जो कि कारण के रूप में उभरते हैं हमारे सामने, इनके पॉसिबल ट्रबल साइन क्या हैं, सिम्टम क्या हैं और इनके सिंपल लाइफ सेविंग टेस्ट क्या है, जिससे कि हमें यह पता चल जाए कि kidney की बीमारी हो चुकी है। और अगर हमें यह पता चल गया, डिटेक्ट हो गया डायग्नोसिस के द्वारा, तो इन्हें कैसे ट्रीट किया जाए, प्रिवेंट किया जाए और इनके कौन-कौन से मुख्य कारण हैं। इसके साथ ही अपने फॉर्मेट के मुताबिक हम बोनस टिप्स भी आपके साथ साझा करेंगे, जिसमें यह बताएंगे वे लोग क्या करें जो कि kidney की बीमारी से ऑलरेडी पीड़ित हैं। और अंत में मैं यह भी बताऊंगा कि जो एक सामान्य लोग हैं जो कि kidney डिजीज से डिटेक्टेड नहीं है, वे क्या करें। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं kidney के फंक्शन से ही कि आखिर यह हमारे शरीर में इतना महत्वपूर्ण काम कौन-कौन से हैं, क्या करता है। तो kidney हमारे शरीर से सारे अपशिष्ट और अतिरिक्त पदार्थ जो हैं, यानी कि वेस्ट और एक्स्ट्रा फ्लूइड मटेरियल हैं, इन्हें बाहर निकालता है। हमारे गुर्दे शरीर की कोशिकाओं द्वारा उत्पादित जो हमारी शरीर कोशिकाएं हैं, जो सेल हैं, 50 मिलियंस से भी ज़्यादा वो प्रोड्यूस करती हैं एक तरह की ये सीड, इन्हें भी हटाता है और हमारे रक्त में पानी और लवण और खनिज जैसे कि सोडियम होते हैं, कैल्शियम है, फास्फोरस है, पोटेशियम है, इन सबों का एक स्वस्थ संतुलन बनाए रखता है। इस संतुलन के बिना हमारे शरीर की जो नसें हैं, नर्व्स हैं, मांसपेशियां, मसल्स हैं और अन्य टिश्यू हैं, अन्य ऊतक हैं, ये सब सामान्य रूप से काम नहीं कर सकते। हमारे गुर्दे ऐसे हार्मोन भी बनाते हैं जो कि हमारे ब्लड प्रेशर को नियमित रखते हैं, नियंत्रित रखते हैं। इसके साथ ही हमारे आरबीसी जो लाल रक्त कोशिकाओं हैं, इनका फॉर्मेशन करते हैं, रिप्रोडक्शन करते हैं। इसके साथ ही इनकी भूमिका kidney का हमारे हड्डियों को मजबूत रखना और स्वस्थ रखने में भी है। तो इतनी सारी भूमिकाएं यह कर रहा, तो आप समझ ही सकते हैं कि kidney हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है। अब अगर kidney में प्रॉब्लम आता है तो इसके क्या-क्या कारण हो जाते हैं, यानी कि क्या-क्या हम में दिखने लग जाते हैं। तो हार्ट डिजीज से हम सफ़र हो सकते हैं, हार्ट अटैक या हार्ट स्ट्रोक आ सकते हैं, हाई ब्लड प्रेशर के हम शिकार हो सकते हैं, यहाँ तक कि हमारे जीवन भी जोखिम हो सकते हैं, लाइफ एट रिस्क हो सकते हैं, हमारे हड्डियां कमज़ोर हो सकती हैं, हमारे नर्व्स डैमेज हो जाते हैं जो न्यूरोपैथी के द्वारा सही किया जाएगा, kidney फेल हो जाते हैं जो कि एंड स्टेज kidney होते हैं डिजीज जिसे बोलते हैं ई एस आर डी। इसके साथ ही एनीमा हो सकता है जहाँ की खून की कमी हो जाती है, विशेषकर आर बी सी की काउंट जो है ये कम हो जाती है। अब इसके पॉसिबल ट्रबल साइंस साइन क्या है, सिम्टम क्या है? तो अधिकतर लोगों में प्रारंभिक अवस्था में kidney की बीमारी होते हुए भी उनको कोई सिम्टम दिखता नहीं है, जो कि एक अर्ली डिटेक्शन बड़ा ही मुश्किल होता है और यह हमें कर लेना चाहिए। कैसे करेंगे यह मैं अभी बताने जा रहा हूं। जब सिम्टम अपीयर होने लगता है तब तक तो वह kidney डिजीज से सफ़र हो जाते हैं और तब तक वह एडवांस स्टेज में चले जाता है। तो अगर हम कुछ बारीकी सी बातों पर ध्यान करें तो kidney को एडवांस स्टेज में बीमारी हो जाए उससे पहुंचने से पहले ही हम पहचान सकते हैं। तो कौन-कौन सी पहचान है? तो सबसे पहला तो हमारे शरीर में थकान, कमजोरी, जो फटीग, वीकनेस है, ये सब के हम शिकार रहेंगे, आलस्य, कर्मण्यता बहुत ही ज़्यादा आ जाएगा। इसके साथ ही बड़ा ही मुश्किल हो जाएगा, दर्दनाक पेशाब हो जाएगा, पेनफुल यूरिनेशन होने लगता है जब कभी भी हम जाएं। इसके साथ ही फोमी यूरिन, झागदार मूत्र होने लग जाएंगे। इसके साथ ही यह गुलाबी या गहरा, अ, रंग के और ब्लड भी आ सकते हैं यूरिन के अंदर, और हमारी प्यास भी बार-बार प्यास लगेगा, बार-बार आप यूरिनेट करेंगे। इसके साथ ही विशेषकर यह और भी जब ट्रबलसम हो जाते हैं, रात में नींद तोड़ तोड़ के आपको यूरिनेशन के लिए जाना पड़ रहा, तो आप समझिए कि कहीं ना कहीं आपका यूरिन जो kidney है वह सिग्नल दे रहा है। इसके साथ ही हमारे आइज जो हैं बिल्कुल मोटी आंखें, पफी आइज हो जाते हैं। इसके साथ ही हमारे फेस पूरा सूजा हुआ, सोलन फेस हो जाते हैं। हाथ, पैर, पेट, टखने ये सब भी सूज जाते हैं kidney के प्रॉब्लम के कारण। तो अगर ये सब को आप अर्ली डिटेक्ट कर पा रहे हैं तो kidney के बीमारी को एडवांस स्टेज जाने से पहले ही आप बचा सकते हैं। तो अब हम बता रहे हैं कि कैसे इसे डिटेक्ट कर लिया जाए। अगर ये सब माइनर साइन आपको दिख रहे हैं, ट्रबल दिख रहे हैं, तो इसके लिए माइनर सी तीन सिंपल लाइफ सेविंग टेस्ट होते हैं, जिसमें सबसे पहला बीपी टेस्ट होता है। बीपी टेस्ट आप फ्री में खुद मशीन रख के भी या कहीं भी क्लिनिक में भी करा सकते हैं। जब हाई ब्लड प्रेशर हो जाते हैं तो इसके कारण क्या होते हैं, हमारे ब्लड वेसल्स जो हैं, ग्लोमेरुली, जो kidney में है, इनके बड़े ही समस्या जो फेलर और डिजीज होने के प्रॉब्लम हो जाते हैं हाई ब्लड प्रेशर के होने के कारण। अब अगर हाई ब्लड प्रेशर इतना खतरनाक है kidney के लिए तो क्या रखा जाए? तो इसके अच्छा स्कोर जो है उसे माना जाता है 140 टू 90, अधिकतर लोगों के लिए यह अच्छा माना जाता है। अगर 132, 130 बाई 80 से नीचे है तो इसे बेहतर माना जाता है। अगर आपको kidney डिजीज है, क्रोनिक kidney डिजीज है, तो आपके लिए बेहतर माना जाएगा। और अगर 120 बाई 80 है तो यह बेस्ट माना जाता है। तो आपको यह देखना है कि आपका क्या है और आपके बाकी सब कंडीशन, हेल्थ कंडीशन क्या है, तो आपको डॉक्टर बताएंगे कि आपका बीपी सूटअप हो रहा या अंडर जा रहा, ये सब आपको बताएंगे। तो बीपी टेस्ट आपको रेगुलर करवाते रहना चाहिए। दूसरा है यूरिन टेस्ट, जहां की प्रोटीन की मात्रा का टेस्ट किया जाता है, जहां की एक छोटे से टिरेसेस प्रोटीन आते हैं, वहां प्रोटीन के टाइप है, उन्हें बोलते हैं अल्बुमिन, ये टेस्ट में आ जाते हैं। और यही अर्ली साइन जो kidney के डिजीज होते हैं इन्हें यह बता देता है। रेगुलर अमाउंट ऑफ अल्बुमिन जो है और दूसरे प्रोटीन है यूरिन में जो होते हैं, जो कि प्रोटीन्यूरिया है, ये सब kidney के डैमेज की अवस्था को दिखा देते हैं। और अगर यूरिन की गुड स्कोर की बात की जाए तो यह लेस देन 30 mg पर ग्राम ऑफ यूरिन होना चाहिए, जो कि यूरिनरी क्रिएटिनिन जो एक नॉर्मल वेस्ट है, प्रोडक्ट है, इसको दिखाता है। तीसरा टेस्ट है जो कि बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, ग्लोमेरुलर टेस्ट है, फिल्ट्रेशन टेस्ट है, जीएफआर, जो कि ब्लड टेस्ट के द्वारा पता चलता है। यह मेजर करता है कि कैसे kidney हमारा फिल्टर कर रहा खून को, यह चीज पता चल जाता है इसके फंक्शन को। और डॉक्टर उसमें मेजर करते हैं बेसिकली क्रिएटिनाइन लेवल को, जो कि कैलकुलेशन करते हैं जीएफआर को और तब पाते हैं। इसका अगर जीएफआर के गुड स्कोर की बात की जाए तो 90 से ऊपर इसे बेहतर माना जाता है, और 60 टू 89 अगर होता है तो इसे मॉनिटर करते रहना चाहिए। और अगर 60 से कम है और 3 महीने तक, तब आप कंफर्म मान सकते हैं कि आप kidney डिजीज से सफ़र हो रहे हैं। तो अब अभी तक हमने डायग्नोसिस की बात किया, सिम्टम की बात किया, अब हम बात करते हैं प्रिवेंशन का। ये सब जान लिए, कितना महत्वपूर्ण है यह भी जान लिए। तो अब इनसे कैसे बचा जाए, तो सबसे पहला और सबसे सरल जो है, खूब पानी पीजिए, क्योंकि इसके कारण में जब पता चलता है तो यही है कि वे लोग kidney डिजीज से सफ़र होते हैं जो पानी पीते नहीं हैं। तो अपने आप को हाइड्रेटेड रखिए, हमारे गुर्दे अपने कार्यों को अच्छी तरह से करने के लिए ठीक तरह से हाइड्रेटेड होना चाहिए। यदि हम पर्याप्त पानी नहीं पीते हैं तो वो जो विषाक्त पदार्थ हमारे शरीर में बन रहे हैं, सेल लेवल तक बन रहे हैं, टिश्यू लेवल में बन रहे हैं, वो वहीं जमा होना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि गुर्दे के माध्यम से उन्हें निकालने के लिए पर्याप्त तरल पदार्थ चाहिए। जो भी विषाक्त पदार्थ है उन्हें लिक्विडेट करना है और उसके लिए आपको वाटर चाहिए ही चाहिए। तो इसके लिए आपको क्या करना है, रोजाना 10 ग्लास से भी ज़्यादा आप पानी पिया करें, यानी कि 3 लीटर से भी ऊपर पर्याप्त पानी पिएं। और इसके लिए आप अपने मूत्र के रंग को देखेंगे, वही आपकी पहचान है। रंग जितना हल्का होगा उतना अच्छा होगा, यानी कि आप सफिशिएंट पानी पी रहे हैं। और अगर आपका गोल रखे हैं फैट लॉस, वेट लॉस, तब तो ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीजिए, आप 5 लीटर तक भी पीजिए, वो आपको मदद करेगा आपके एक्सेस फैट को भी बॉडी से हटाने में। आप अगर रेगुलर वेट है आपका, मेंटेन्ड है, तो आपको अत्यधिक पानी पीने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपको kidney बचाना है तो 3 लीटर तो ज़रूर ही पानी पिया कीजिए। दूसरा प्रिवेंटिव मेजर यही बताऊं कि अगर आप स्मोक करते हैं और ड्रिंक करते हैं, यानी कि धूम्रपान और मद्यपान, जिसके पीछे मैं, जिसके खिलाफ मैं बिल्कुल हूँ, अगर आप लेते हैं स्मोकिंग तो बिल्कुल ही छोड़ दीजिए। और अगर आप अल्कोहल लेते हैं, अगर तुरंत नहीं छोड़ सकते, इतनी दृढ़ संकल्प शक्ति नहीं है, तो मॉडरेट में करके इसे धीरे-धीरे आप छोड़ दीजिए। और यह स्मोकिंग ड्रिंकिंग के साथ ही अगर आप चाय, कॉफ़ी या कोल्ड ड्रिंक्स भी लेते हैं जहाँ की कैफीन होते हैं, यह कैफीन कई सोडा और शीतल पेय के एक घटक के रूप में होते हैं, जिससे हमारा ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है और हमारी kidney खराब हो सकती है। इसीलिए आपको रोजाना पीने वाले कोक की मात्रा को भी घटा देना है, यानी कि धूम्रपान, मद्यपान, चाय, कॉफ़ी, कोल्ड ड्रिंक्स, ये सबको आप हटा दीजिए, तब आप उम्मीद कर सकते हैं कि आपको बेहतर तंदुरुस्त kidney मिलेगा। अगर संभव हो तो आप ट्राई कीजिए। तीसरा पॉइंट बोलता हूं, हेल्दी खाना खाइए, सात्विक खाना। हमने वीडियो में बताया है क्या-क्या सात्विक खाना होता है, वो सात्विक खाइए। एक बैलेंस डाइट यह सुनिश्चित करता है कि उसमें सारे वो विटामिन्स हों, मिनरल्स हों, साल्ट हों, वो सारे, न कि सिर्फ कार्बोहाइड्रेट हो, उसके साथ-साथ उसमें फैट हो, प्रोटीन हो, वाटर हो, ये सब की एक संतुलित मात्रा हो, तभी वह बैलेंस डाइट कहलाएगा, जो कि हमारे kidney के हेल्थ के लिए भी मदद करेगा। और यह कब हो सकता है? जब हम फ्रेश फ्रूट, वेजिटेबल्स खाएं, साबुत चना, साबुत अनाज खाएं, जैसे कि पास्ता, ब्रेड, राइस जो है, और बहुत ही ज़्यादा साल्टी खाने की ज़रूरत नहीं है। मैं खाने में यह भी बता दूं कि बहुत ज़्यादा साल्टी चीज़ या सलाद पर साल्ट या कई इस तरह से वेजिटेबल्स होते हैं उस पर हम ड्रेसिंग कर लेते हैं साल्ट से, ये हमें कभी नहीं करना है। हमें साल्ट की मात्रा को नियंत्रित करना है। अगर टेबल साल्ट आप यूज कर रहे हैं तो रोजाना फाइव टू एट ग्राम ही लेना है, क्योंकि नेचुरली ही कई फ्रूट्स हैं, वेजिटेबल, वहां हमें साल्ट मिल रहे हैं, सोडियम मिल रहे हैं, तो अलग से आपको नहीं लेना, लेना है तो फाइव टू एट ग्राम ही। तीसरा बोलता हूं कि कई बार विशेषकर महिलाओं में यह बीमारी ज़्यादा पाया जाता है कि शौचालय जाने में देर करते हैं, वॉशरूम नहीं जाते, रेस्टरूम नहीं जाते, उसे टालते रहते हैं। तो जैसे ही अर्ज आए आप यह बंदोबस्त कीजिए, पाँच से दस मिनट के अंदर ही या शीघ्रता शीघ्र ही जाइए वॉशरूम, इसे डिले मत कीजिए। क्योंकि होता क्या है, अपने मूत्राशय में अपने मूत्र को बहुत देर तक रखना बड़ा ही एक बीमारी का जड़ है और एक गंदी आदत भी मानी जाती है। एक भरा हुआ मूत्राशय जो होता है, इसे तो नुकसान पहुंचाता ही है, इसमें फिर से वापस वो जो बैक्टीरिया है इसमें, ये फिर जल्दी से ही कई गुना मल्टीप्लाई होने लग जाते हैं इनके बैक्टीरिया। और एक बार जब यह मूत्र मूत्रवाहिनी द्वारा गुर्दे में वापस आ जाता है तो विषाक्त पदार्थ गुर्दे में भी संक्रमण कर देता है और फिर मूत्र के पथ के संक्रमण और फिर नेफ्रेटिस, यहाँ तक कि यूरीमिया का कारण भी बन जाता है। तो इस तरह से आप जल्दी से जल्दी बंदोबस्त कीजिए जब भी अड़ जाए तो, जब भी नेचुरल कॉल आए जितना जल्दी हो सके इसे आप कीजिए, बाकी काम को आप टालिए। तो यह भी एक कारण होते हैं kidney के बीमारी को, और अगर सुरक्षित रखना है तो जल्दी से जल्द जाइए। पांचवा पॉइंट बोलता हूं, जैसा कि ब्लड प्रेशर मैं बताया है कि ये रेगुलेट करता है kidney, तो अपने ब्लड प्रेशर को कॉन्स्टेंटली वॉच कीजिए, आप रेगुलरली मेजर कीजिए। अगर तनिक भी कोई भी सिम्टम आ रही है आप चेक करते रहिए, क्योंकि इनके शुरू में हाई ब्लड प्रेशर हो भी गए तो इनके कोई सिम्टम दिखते नहीं हैं, लेकिन ये रिस्क पैदा कर देते हैं हार्ट प्रॉब्लम के, kidney प्रॉब्लम के आगे चलकर। तो इन्हें आप रेगुलर जब भी आपको मौका मिले, स्पेशली जब थर्टी ईयर्स से हैं या स्ट्रेस वाले काम कर रहे हैं, तो आपको ज़रूर ही चेक करते रहना चाहिए। छठा पॉइंट बोलूं, आप अपने आप को बिल्कुल स्लिम रखिए अगर kidney को तंदुरुस्त रखना चाहते हैं। आप बोलेंगे कि स्लिम रखने से क्या फ़ायदा, तो स्लिम रखने से ना कि kidney को फ़ायदा, आपके शरीर के हर अंग प्रत्यंग, ग्रंथियां, नर्व्स, मसल, हर कोई को फायदा होगा। तो अपने आप को स्लिम रखिए, क्योंकि जब हम बहुत ज़्यादा भारी हो जाते हैं, चाहे फैट के कारण या वेट के कारण, तब यह ब्लड प्रेशर को भी सुटअप करा देता है, जो कि हमारे kidney को बुरी तरह से प्रभावित करता है। तो हमें रखना है अपने शरीर को हेल्दी वेट में, और वह कैसे हो सकता है, तो अपने आप को सक्रिय रखिए दिन भर, ओवर ईटिंग से बचाइए। ऐसा नहीं कि टेस्टिंग है तो कुछ भी कर लीजिए, आप समय पर खाइए, नियत जितना ज़रूरत है उतना ही खाइए, पेट भर कर मत खाइए।
और अगर आप जानना चाहते हैं कि अपने बॉडी को कैसे मेजर किया जाए, कैसे जाना जाए, तो इसके लिए बड़ा ही पॉपुलर फार्मूला है बीएमआई, बॉडी मास इंडेक्स, जो कि आपके लिए मददगार हो सकता है आपको हमेशा हेल्दी वेट है कि नहीं ये जांचने के लिए। और सातवां और अंतिम प्रिवेंटिव पॉइंट में यही बताऊं कि कई बार हमें कुछ सिम्टम आते भी रहते हैं, ना तो हम टेस्ट के लिए जाते हैं, ना कोई इलाज कराते हैं, ना तो डॉक्टर के पास जाते हैं, किसी के पास जाते नहीं, उस दर्द को सहते रहते हैं और सहते सहते उस बीमारी को और भी विकराल बना लेते हैं। यानी कि अनट्रीटेड जो होते हैं डिजीज, यह और भी विकराल हो जाते हैं और यही चीज़ kidney में भी लागू हो रहे हैं। आपकी सभी स्वास्थ्य समस्याएं ठीक से इन्हें इलाज कराएं और ठीक समय पर कराएं, नियमित रूप से अपने स्वास्थ्य की जांच करवाते रहें। और इसके लिए अगर आपको किसी की भी मदद चाहिए तो आप मदद कीजिए। और हम यही उम्मीद करेंगे कि यह वीडियो आपके लिए बड़ा ही kidney के लिए एक आई ओपनर बनेगा। इसके साथ ही हम अपने फॉर्मेट के मुताबिक अब बोनस टिप्स आपके साथ साझा करने जा रहे हैं। तो इसमें सबसे पहला तो मैं यही बताऊं कि उनके लिए वो टिप्स, ये टिप्स लागू होने जा रहा है जो कि ऑलरेडी kidney डिजीज से पीड़ित हो चुके हैं। तो इन्हें करना है अपने बीपी को घटाना है। बीपी घटाने के लिए क्या करना, मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा विस्तार में। अपने ब्लड शुगर को भी मैनेज कीजिए, उन्हें नियंत्रित रखिए। अपने साल्ट इंटेक जहाँ जहाँ भी अगर आप अलग से लेते हैं, छिड़कते हैं, तो टेबल साल्ट तो हटा ही दीजिए। ये जो सोडियम सॉल्ट मार्केट में होते हैं उन्हें तो छोड़ ही दीजिए, सेंधा नमक लीजिए और वह भी फाइव टू एट ग्राम तक ही लीजिए। और प्रोटीन कंजम्पशन जहाँ जहाँ भी है तो उन्हें थोड़ी सी मॉडरेट क्वांटिटी में कर लीजिए, क्योंकि प्रोटीन से भी आपका प्रॉब्लम हो सकता है यूरिन में और kidney में। अब मैं यह एक जनरल टिप्स देने जा रहा हूं जो कि सबके लिए लागू है अपने kidney को और खुद को स्वस्थ रखने के लिए। तो मेरा सबसे परम प्रिय जो मोस्ट फेवरेट टॉपिक होता है एक्सरसाइज। रोजाना व्यायाम कीजिए, योग कीजिए, आप वॉकिंग के लिए जाइए, रनिंग के लिए जाइए, जॉगिंग के लिए जाइए, कुछ भी कर लीजिए। दिन में 24 घंटे में एक दिन तो निकालिए ही, और यह आपके kidney के लिए भी मददगार होने जा रहा है। और ये सब करेंगे तो आपका वेट अपने आप कंट्रोल रहेगा, यानी कि अपने बीएमआई को मेंटेन कीजिए, अपने कोलेस्ट्रॉल लेवल को मेंटेन कीजिए, हमेशा पानी पीते रहिए और एक बैलेंस डाइट, सात्विक भोजन ही लीजिए। और एक जो मद्यपान है, धूम्रपान है और कैफीन है, चाय, कॉफ़ी, कोल्ड ड्रिंक्स, ये सब अगर संभव हो सके तो बंद कर दीजिए, या नहीं तो इसके क्वांटिटी को, नंबर को घटा दीजिए, क्योंकि भविष्य में यह फायदा नहीं करने जा रहा।
और एनुअल फिज जो एनुअल चेकअप होते हैं ये सब तो ज़रूर कराना ही चाहिए, क्योंकि आज के समय में इतना खर्च हो रहा तो ये खर्च बहुत बड़ा खर्च नहीं होगा। यहाँ से आपको सारे चीज़ normal urine test, blood test में ये सब आपको पता चल जाएगा। तो अपने और इसके साथ ही अंत में मैं यह भी बताऊं कि अपने फैमिली हिस्ट्री को भी जानिए कि आपके फादर, ग्रैंडफादर, ग्रैंडमदर ये सब का क्या फैमिली हिस्ट्री था, यानी कि उनका भी कोई प्रॉब्लम था क्या। उनके साथ कभी समय दीजिए बुजुर्गों के साथ, उनके बारे में भी जानिए, ताकि आपको यह पता लगे कि उन सारे बीमारियों की भी आपकी संभावना हो सकती है, ताकि आप समय रहते ही प्रिवेंटिव मेजर्स ले सकते हैं। और इन्हीं ढेर सारी शुभकामनाओं से मैं आपको धन्यवाद बोलता हूं कि आप हमारे साथ सदैव बने रहते हैं, अपना बहुमूल्य समय हमारे साथ देते हैं। और मुझे पूरी उम्मीद है kidney की ये ढेर सारी बात हमने जो किया, यह आपको स्वस्थ रखने में भी मदद करेगा और kidney को तो बिल्कुल तंदुरुस्त रखेगा। और अंत में आप सबको ढेर सारी बधाइयाँ कि आप आरोग्य रहे हैं और हमारे साथ बने रहते हैं। इसके लिए सप्रेम धन्यवाद Narendra Kumar Wellness कंसल्टेंट की ओर से।